जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ माला पे माता काली से कैसे बात करते हैं, कैसे उनसे पूछा लेनी चाहिए, इस तरह से माता काली सच्चे बचन पे बताती है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ चीज़ सिखाने जा रही हूँ जो कि लोग माँ काली के मंत्रों का जाप करते हैं माला से, ठीक है। अब आपको इतनी नॉलेज नहीं है, इतना ज्ञान नहीं है कि भाई जिस माला से हम जाप कर रहे हैं उस माला से हम माता से पूछा भी तो ले सकते हैं। माँ हर तरह से हमें पूछा देती है। तो इसी तरह से मैं आज आपको इस वीडियो में ये सिखाऊंगी आपको माता काली से माला पर पूछा कैसे लेनी चाहिए, किसी भी चीज़ के बारे में कैसे पूछना चाहिए और कैसे माता काली सच्चे वचन के साथ आपको बताती है। सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ। आज तक ज़िंदगी में आपको किसी ने भी नहीं बताया होगा कि माँ काली से या अन्य देवी देवता से माला पे पूछा कैसे ली जाती है। अधिकतर करके आपने देखा होगा जब आप भक्तों के तांत्रिकों के पास जाते हैं तो वहाँ जाकर क्या होता है, कोई कोई भगत कोई कोई तांत्रिक ऐसे होते हैं जो आपको माला पे ही पूछा सब कुछ देख के बता देते हैं। फिर आपको बताते तो आप कहते हैं हाँ ये सच बात है, हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, ये सब है हमारे साथ, फिर आप ऐसे कहने लगते हैं। तो इसी तरह से आप भी माँ काली की अगर भक्ति करते हैं, माँ की पूजा पाठ करते और माँ के मंत्रों का जाप करते हैं माला से, तो आप भी अपने घर बैठे बैठे हर चीज़ के बारे में जान सकते हैं। जो चीज़ पूछोगे वही चीज़ माँ काली सच्चे वचन पे आकर आपको बताएगी। इस वीडियो में अगर आपने एंड तक देख लिया माला से पूछा कैसे ली जाती है, तो आप इसी वक्त से माँ काली से पूछा ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ ही बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो भक्तों आज आपको सीखना है माँ काली से पूछा लेना, वो भी माला के ऊपर। तो जो जो भक्त माँ काली के मंत्र का जाप करते हैं वो भी माला से, जैसे कोई लोग रुद्राक्ष की, हकीक की माला से, हर तरह की मालाओं से माँ काली के मंत्रों का जाप करते हैं। तो भाई इतना तो ज्ञान प्राप्त करो कि माला से माते माता काली से पूछा कैसे ली जाती है, किसी भी चीज़ के बारे में हमें माँ काली कैसे बताती है, इतना तो आपको ज्ञान होना ही चाहिए। लेकिन इस वीडियो का एंड तक देख लो, आपको इतना ज्ञान भी प्राप्त हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, जो माला जिससे आप मंत्र जाप करते हैं, ठीक है, सबसे पहले माँ काली से पूछा लेने के लिए आपको उस माला को गंगा जल से स्नान कराना है, ठीक है। गंगा जल की छींटे भी मार सकते हैं, बाकी गंगा जल को थोड़ा सा कटोरी में रख के या गिलास में रख के माला को उसके अंदर डाल दें। फिर उसके बाद क्या करना है, साफ़ सुथरे कपड़े से आपको उस माला को पोंछना है।
साफ़ सुथरे कपड़े से माला को पोंछ के फिर आपको एक आसन बिछाना है धरती के स्थान पे। आसन बिछा के आपको बैठ जाना है उस पर। धरती मैया परमेश्वरी का नाम लेकर ही बैठना, अपने गुरु का नाम लेकर, गुरु नहीं है तो माँ काली का नाम लेकर बैठे। और कैसे करना है, थोड़ा सा घूम के आपको उस पर फिर बैठना है, गोल घूम के एक बार एक राउंड गोल लगा के आपको फिर आसन पे बैठ जाना है। अब बैठ के आपको हाथ जोड़ के माता काली से विनती करनी है, हे माता काली मैया परमेश्वरी, मेरी इस माला में आकर हाजिर हो जाओ। जो मैं आपसे पूछा लेना चाह रहा हूँ, जो भी पूछ रहा हूँ, मुझे सच्चे वचन के साथ बताओ। ठीक है, अगर आप अपनी पूछा लेना चाहेंगे तो अपना नाम बताएंगे, अपने पापा का नाम बताएंगे और अपने गांव का नाम बताएंगे जहां पहले आप रहते थे। ये सब चीज़ बताने के बाद माँ काली आपकी माला पे आकर विराजमान हो जाएंगे। तो तुरंत आपको क्या करना है, माला को आपको सही से पकड़ना है। ठीक है, जो माला का आ, मोती होता है, जो एक फालतू होता है, जैसे एक सौ नौ मोती होते हैं हर माला में, तो जो एक सौ नौ मोती होते हैं, तो हम तो एक सौ आठ का ही जाप करते हैं, तो नौवा जो मोती होता है उस मोती को आपको बिल्कुल छूना नहीं है, वो गुरु का होता है। बाकी जो बीच बीच का हिस्सा है माला का, वहाँ से आपको पकड़ लेना है सीधे हाथ से और उल्टे हाथ से। फिर आपको क्या करना है, जो आपका उल्टा हाथ है, ठीक है, उस उल्टे हाथ से आपको माला को खींचना है और माता से बोलना है, माँ मुझे इस चीज़ के बारे में बताइए, अगर ये बात जो भी मैं पूछ रहा हूँ ये सच्ची है तो आप एक मोती लेकर आना, अगर ये बात झूठी है तो आप दो मोती लेकर आना। ठीक है, इतना आपको बोलना होता है। फिर उसके बाद आपको माला को खींच के वहाँ से एक माला को छोड़ के एक को, मतलब गिनना नहीं है, छोड़ छोड़ के आपको गैप दे के जो आपने दूसरे हाथ से पकड़ रखा है फिर वहाँ तक आपको उसको लेकर जाना है। ठीक है, फिर वहाँ से लेकर जैसे आप जाएंगे दूसरे हाथ की तरफ, तो फिर लास्ट में देखेंगे आप, अगर एक मोती आया है तो वो बात सच्ची है, अगर दो मोती आए तो वो बात झूठी है। इस तरह से माँ काली अन्य देवी देवता से पूछा ले ली जाती है। अगर आपको इस तरह से नहीं समझ में आई है तो आप मुझे कमेंट ज़रूर कर देना। जितने भी भक्त चाहते हैं कि मैं आपको रियल में वीडियो बना के दिखाऊं अपने हाथ पे कि माला से कैसे पूछा ली जाती है, तो आपको मैं कल ही वीडियो बना दूंगी अगर आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया, अगर नहीं भी आया है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें।